नमस्कार आमी मनोग्या लोईवाल आप देख रहे हमारी खास पेशकर सीधे पश्चिम बंगाल के दिनाजपुर जिले से लेकिन अभी शुरुआत करेंगे एक बड़ी खबर से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने अपना 23 अप्रेल यानि कल का शुक्रवार का दोरा पश्चिम बंगाल में अब रद्ध कर दिया गहे चार जगा प्रधान मंत्री को रैलियां करनी थी मालदा, कोलकाता इसके अलावा इलाकों में भी सीधे बात करने के लिए हमारे साथ अभी जुडेंगे हमारे संबादाता लेकिन आपको ये भी बता दे कि ये बड़ी खबर क्यों है क्योंकि अभी तक जितनी भी रैलियां हुई हैं उनमें हजारों के भीड रही है हाला कि इस बार अलग तैयारियों के साथ ये रैली की जा रही थी माल्दा में बाकी सारे इलाकों में भी 500 से ज्यादा लोगों को अनुमती नहीं दी गई थी हर एक का कोविड टेस्ट कराया जा रहा था और ये भी ध्यान में रखा जा रहा था कि जो भी व्यक्ति आएं वो सौ मीटर दूर एक दूसरे से बैठें क्या गया चुना दिया हमारे साथ सीधा जुड़रे हमारे समवादाता विकास भधोरिया विकास क्या है खबर और क्यों हुआ ये पूरा दौरा रद कि जायर तोर पर देश में जो हालाद को लेकर बने हो खास तोर पर ऑक्सिजन की सप्लाई को लेकर जिस तरह से देश में हालाद बने हुए है उस पर आज भी बैठा की ये प्रधानमंती ने कल पूरे कोविट के हालाद नए इंट्रस्ट्रक्चर के क्रियेशन औक्सिजन की सप्लाई और डिमांड इसको लेकर हालाद और ज्यादा संगीन हो सकते हैं क्योंकि आज इस तरह से अचानक से सर्ज आया है ऑक्सिजन के डिमांड वाले पिशेंट में वो कल और ज्यादा आएगा यो यह लहर आई है यो यह बेवक्षी है कोरुना की अब वो स्टेज के आगई है जब सीरियस पिशेंट की तादा अचानक से जी से कल रात से बढ़ हैं बड़ी बैठक बुलाई है कोरुना की दवाईयों से जुड़ी हुई है अप मतालों विस्तरों से जुड़ी हुई और इस पर वो लेजर खुद रखना चाहते है खुद समिक्षा करना चाहते है उन्हों ने अपना पूरे बंगाल की रहनिया रद कर दिए और दिल्ली में हाई लेवल बैठर को लाई जी धन्यवाद विकास लेकिन एक बार आपको फिर बता दें कि तुरुडमूल कॉंग्रेस ने अभी पिछले कुछ दिनों में कई बार में डिमांड की थी कि जितना संभव हो सके छे साथ आठ यानि अब तो सिर्फ दो चरण बचे हैं साथ व रहा है कुछ जगों में अभी बी मतदान जारी है जहां एक और सेकड़ो हाजानों की संख्या में मतदाना मतदाता आज केंद्रों तक पहुँच कर अपने इस प्रिंचाइसी का इस्तमाल कर रहे हैं तो वहीं दूसरी और सवाल उट रहे हैं कि आखिर कार क्या चुनाव आयोग अभी भी नहीं जाग पाया है सवाल हम चुनाव की प्रक्रिया पर नहीं कर रहे हैं लेकिन चुनाव आयोग के तरीके पर कर रहे हैं कि आखिर कार इतने हजारों लोगों की जान को जोखिम में डाल कर और इन सारी बातों को नजर अंदास करने का पाप किसके सर जाएगा क्या अभी भी ये बिलक्ती सांसे, ये दर्द भरी कराहट और ये सारे सवाल जिनके जवाब अभी भी किसी के पास नहीं है, इनके जवाब कौन देगा? आज कौन बनेगा मुख्यमंत्री के मंच से हम ये सवाल कर रहे हैं कि आखिरकार जिम्मेदार कौन और कब तक दम तोड़ती रहेंगी ऑक्सिजन की कमी की वज़े से ये सांसे हैं। आज कर दोड़ती रही हो, आज कर वाले नहीं तोड़े हैं, मैं तोड़ी हो, क्यों निक आज रहा हैं यहां से? आज कर दोड़ती हैं, आज कर दोड़ती हैं। कुछ तो बताओ, कोई को हमारे उसारा गोपए, कहांगे समके सब्सक्राइब हिंदुस्तान के हर कोने में मौत के हाहाकार की तस्पीर हैं। देश का नागरिक देहशत में जी रहा है। पहले अस्पताल में भरती करवाने के लिए चक्कर काटते हैं। और अगर अस्पताल में बिस्तर मिल भी गया, तो ऑक्सीजन के सिलेंडर के लिए मोहताज हो जाते हैं। लेकिन विडंबना है कि जब देश में सांसों का अपातकाल चल रहा है। उसी वक्त परश्चिम बंगाल में नई सरकार को चुने जाने का जश्न चल रहा है। परश्चिम बंगाल के चार जिलों में आज लगातार मतदान सुबह से ही जारी है। कि इन इलाकों में आज छटे चरण का मतदान हो रहे हैं लंबी-लंबी कतारे हैं कि इस वक्त हम जो है मद्दाताओं की बीश में खड़े हैं एक तरफ फुर्शों की कतार है तो दूसरी तरफ महिलाओं की कतार है कि आपको दिखाऊं बताऊं और यह दिखाने की कोशिश करों कि बड़ी संख्या में लोग वोट करने आ रहे हैं यह चाहिए सरकारे तो बात में चुनी जा सकती है लेकिन जिनकी सांसों की डोर टूट रही है वो तो कभी वापस नहीं आएंगे देश के तमाम राजनितिक गल और चुनावायोग दोनों यूपी के सुल्तानपूर से आई इस तस्फीर को देख लीजिए एक बेटी अपने पिता के लिए चीख रही है और ये वो पत्नी जिसका पत्ती अब इस दुनिया में नहीं है कोरोना संक्रमन की वज़ह से पेशे से शिक्षक सुरेश त्रिपाधी की मौत हो गई है मौत की वज़ह सिर्फ कोरोना नहीं बलकि यूपी का वो पंचायच चुनाव भी है जो हर चरण में जाने लील रहा है 19 अप्रेल को यूपी में दूसरे चरण के पंचायच चुनाव हुए सुरेश त्रिपाधी की पीठा सीन अधिकारी के तौर पर ड्यूटी लगी थी उनकी अचानक तव्यत खराब हो गई पासी सामुदाइक स्वास्ते केंद्रों में उनको भरती कराया गया लेकिन हालत बिगड़ने लगी आनन फानन में जिला चिकित साले सुल्तानपूर लाए गया लेकिन कोई कोशिश काम नहीं आए सुरेश त्रिपाधी की मौत हो गई सुरेश त्रिपाधी की तीन बेटियां और एक बेटा है पूरा परिवार मौत से सद्मे में और उस सिस्टम को कोश रहा है जिसने उनसे सब कुछ छीम गया है परिवार कह रहा है कि प्रशासन अगर उन्हें छुट्टी दे देता तो उनकी जान बच जाती सुरेश त्रिपाठी की मौत को हत्या क्यों न कहा जाए एक आदमी जो पहले से बीमार था जो छुट्टी मांग रहा था उसके बवजूद उसकी पंचाय चुनाओं में ट्यूटी लगाई गयी इस सिस्टम को मौत परोशने वाला सिस्टम क्यों न कहा जाए क्योंकि संक्रु त्वक्ति को जबरन चुनाओं की ड्यूटी करवाने पर मजबूर किया गया लेकिन ना तो सरकार को कोई मतलब है और ना ही चुनाव आयोग को लोग मरते हैं तो मरते रहें घरों में मातम पसरा है तो पसरता रहें यह तो चुनाव कराएंगे मानों चुनाव कराकर ही लोक G丘ू पर कि इतनी लंबी-lak On कring अमिकाररे पर एक साथ दरसनों लोग एक कटार में लगे हैं अब कि आदार हो और जहां अगर आप लोगों को समझ ना रहा हो कि कैसे इंसान सांसों के लिए मोहताज हो गया है तो लखनव से आई इस दर्दनाक तस्मीर को देख लीजी तस्मीरें परेशान करने वाली लेकिन इसे दिखाने के पीछे हमारा मकसद देश को ये बताना है कि बीमार अस्पताल और इनके रहनुमा जंता से कहते हैं कि हालात काबू में इसे ने एडमिन नी करा मेरी महां को क्या फैदा ऐसी सरकारों का राज्यों के नाम बदल रहे हैं लेकिन हर कोने में मौजूद शम्शान घाट में एक जैसा ही मनजर है शब इतनी ज्यादा तादाद में आ रहे हैं कि अंतिन संसकार के लिए भी लंबी लाइन लगी है क्या कभी हिंदोस्तान ने कल्पना की थी कि शम्शान घाट में मुखागनी के लिए भी लाइन लगा कर इंतजार करना पड़ेगा खलात बच से बतर हो चुके हैं यह शम्शान घाट की तस्वीरे आप देख रहा है जहां पर एंबिलन्स को घंटों तक इंतजार करना पड़ रहा है यह बनशांकरी क्रेमेटोरियम की तस्वीरे हम आपको इस वक दिखा रहा है यहां पर अगर हम आपको गिन कर दिखाए तो और यह जो आकड़ा है वो लगाता और बढ़ता जा रहा है देखिए पर शासन साहब देख लीजिए दाप्तर साहब सुई आप कर दिए यहां कुट्टे लोग भरती नहीं है यहां इंसान भरती है देश में जिस तरह के मौजूदा हालात है जिस तरह देश की स्वास्थे विवस्था वेंटिलेटर पर है भगवान न करे किसी को अस्पताल जाने का मुह देखना पड़े क्योंकि बीमार को लेकर परिवार डॉक्टर के पास दोड़ता है और डॉक्टर नहीं मिलता तो ब सभीर को लेकर दक्षन तक कोरूना वाईरस से काप रहा है देश करनाटक के बीदर की तस्वीर देख लीजी सड़क किनारे जो लोग जमीन पर लेटे हुए हैं ये तीमारदार नहीं वलकी मरीज हैं जिन्हें अस्पताल में जगह नहीं मिली हैं ये अस्पताल से भीक मांग रहे हैं कि बिस्तर मत दो खुले आसमान के नीचे ही इलाज करदो लेकिन बचा लो एक-एक सांस के लिए तरस्ता ये हमारा हिंदुस्तान है अक्सीजन के लिए दरदर की ठोकरें खाता ये हमारा हिंदुस्तान है वो देश जहां एक तरफ देश के प्रधानमंत्री लोगों से घर से बाहर ना निकलने की अपील करते हैं लेकिन दूसरी तरफ पश्चम बंगाल में 70 फीसदी मतदान हो रहा है बीमार लोगों की पंचाज चुनाव के लिए ड्यूटी लगाई जा रही है आने वाले चर्णों के लिए चुनाव प्रचार भी किया जा रहा है वो कहते हैं कि कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करेंगे अरे किसको बहला रहे हैं आप अगर इतना ही कोरोना प्रोटोकॉल का पालन किया होता तो पश्चिम बंगाल में चुनाव प्रचार के एक महीने के दोरान कोरोना के मामलों में 1500 फीसदी की बढ़ोत्री ना हुई होती सवाल यही उठ रहा है कि आखिरकार बहला रहे हैं कि बहका रहे हैं जो जनता है आज अपना वोट और अपने मतादिकार का इस्तमाल तो कर रही है लेकिन जब बाहर निकल रही है तो अपनी जान को भी जोखिम में डाल रही है कितना जरूरी है यह आखिरकार क्या है आज बंगाल की तस्वीर आपको दिखाएंगे और सीधा जुड़ेंगे हमारे साथ कुंतल जुड़ रहे हैं उत्तर 24 परगना से और बर्दवान से जुड़ रहे हैं ज्याने इंतिवारी कुंतल क्या तस्वीरे क्या देखा आपने क्योंकि लगभग 80-50 मतदान हो चुका है आकड़े 15 दिन पहले तक बड़े लुभावने लग रहे थे लेकिन आज इससे स्ट्रेस और टेंशन भी हो रहा है जिबलकुल मनोग्या देखिए सुबे सुबे मुझे लगा था आकरा शायद 85-50 से पार हो जाएगा क्योंकि सुबे जितने भी बूट्स में मैं गया था चाहे वो हबरा वदानसवा सीटो या फिर अशोगनगर गाई घाटा जैसे 24 परगना के अलग अलग जगह अपर लेकिन जितना भी दीन आगे बढ़ा मैंने देखा कि जो टर्नाउट है काफी कम हो गया वजह शायद यह हो सकता है काफी लोग शायद नहीं गया होगा तो इस वज़े से दिन के अंद तक यह 80% से कम है यह कुल संख्या जो है 80% से कम है पुरो पस्चे मंगाल में जो पिछले पांच चरणों के चुनाफ के अगर कंपारिसन में देखा जाय तो थोड़ा बहुत कम है वजह को नहीं हो सकता है और लेकिन यह भी आकरा जो है कम नहीं है मनों कि मुझे लगता है कि बहुत ही यह टेंशन बढ़ाने वाली है क्योंक करें लेकिन किसी को मैं हेल्प नहीं कर पाया और एक किसी को हिल्प कर पाया है काफी टाइम के बाद 6-7 घंटे के बाद तो यही सिती पस्चे मंगाल में है और घंटों करना पर रहा है खुद हमें संभादाताओं को घंटों इस्तमाल तो बहुत ही मुश्किल होगा तकलीव दे हैं यह आकड़े 50,000 टेस्ट हो रहे हैं बंगाल में 10,000 से ज्यादा मामले हो रहे हैं चिंता जनक हैं यह आकड़े या नेंद्र लेकिन इन आकड़ों के साथ जबाब आज बोटिंग के आकड़े देखते हैं तो क्या देखा और क्या समझा वर्दवान में मनोग्या 82 फीसदी पांच बजे तक मत्दान हुआ है तो बहुत कम तो नहीं है लेकिन हाँ जिस तरह से ओवराल आकड़ा है उसके हिसाब से जो पूरा चार जिलो में अगर 43 सीटों में देखें तो वो पहले के मुकाबले कम है यह तो कुंतल ने बता दिया मैंने जो देखा कि जिस तरह से कोरोना की बात हो रही है बात ये भी होना चाहिए मनोग्या कि जब आज हम जहां मद्दान केंद्रों में गए तो वहां पॉलिथीन का गलप्स भी दे रहे थे हर लोगों को मतलब यह एहतियात बरता जा रहा यह सावधानी बरती जा रही है और बहुत लंबी लंबी लाइन आ रही है बहुत लंबे लोग बड़े पैमाने पर उत्साहित होकर मद्दान करने आ रहे हैं तो निश्चित तोर पर कोरोना का खत्रा तो है सावधानिया भी बरती जा रही है लेकिन ये कहना सही होगा कि दूरी तो मैंटेन नहीं ही हो पा को कह रहे थे कि आप लोग आईए वोट डालने के लिए कोई दिक्कत नहीं तो इस तरह की चीजें कुल मिलाकर दिखाई दी कोरोना का खत्रा है निश्चित तोर पर इससे इंकार नहीं किया जा सकते मनुग्या जी ग्याने इंद्र एक ऐसा खत्रा है जो अभी तक टला नह प्रश और बीजेपी के समर्थक आज भी कई इलाकों में भिड़ते रहें देश जब कोरोना से लड़ रहा है तब पश्चम बंगाल में सियासी दलों के समर्थक आपस में ऐसे भिड़े हैं ये तोड़बोल टी-मसी के दफ्तर में की जा रही है आरोप लगे हैं बीजेपी समर्थकों पर यहाँ पुलिस वाले भी हैं वो दिखाने के लिए कि रोकने की कोशिश भी करते हैं लेकिन बवाल तो चलता रहता है अब देखिए उत्तर 24 परगना की ये तस्वीर यहाँ वीडियो घर की छट से बनाया गया और नीचे भिणे हैं बीजेपी और टीमसी समर्थकों यह सब बवाल बंगाल में छटे दौर के चुनाव के दिन हुआ बंगाल में आठ दौर का चुनाव हो रहा है दो दौर बाकी हैं बंगाल में भी कोरोना के मामले तेजी से बढ़ है लेकिन ऐसे सियासी समर्थकों का क्या करें जिन्हें कोरोना काल में न अपनी फिक्र है और नहीं आम जनता की आज पश्चिम बंगाल के चार जिलो में मतदान की प्रक्रिया संपन हो रही है लेकिन वहीं दूसरी और पूरे देश में अगर चिंता जनक सिती है तो वो है कोरोना की एक और जहां पर बार बार आवाज उठ रही है कि ऑक्सिजन की सप्लाई कब बढ़ेगी तो महीं दूसरी और राज्य सरकार और केंद्र सरकार के रिस्पॉंस को देखकर सवाल भी खड़े उठ रहे हैं एक बात अभी जो सबसे चिंता जनक है वो ये कि कोरोना के आखड़े बढ़ रहे हैं और ऑक्सिजन की सप्लाई घट रही है दिल की धड़कर, सांसों की रफ्तार, इन सब को जीवन देती है ऑक्सिजन कायर कोरोना वाइरस जब घात लगा कर दम घोटता है तो जिन्दगी की डोर जोड़ कर रखती है ऑक्सिजन लेकिन हालात ऐसे हैं कि अब दिल्ली एंसियार समेट पूरे देश के अस्पतालों में ऑक्सिजन का कोटा घटता जा रहा है और मरीजों की जिन्दगी पर खत्रा बढ़ता जा रहा है अक्सीजन को लेकर दिल्ली में त्राही माम मचा हुआ है सुभा सवेरे का वक्त है और इसी वक्त से ही अस्पतालों के बाहर जो लाइने शुरू हो जाती है चाहे मरीज को लेकर एमर्जनसी में एडमिट कराने के लिए हो या फिर कोविट की जाज को लेकर हो अस्पतालों के बाहर हाल बिल्कुल भी अच्छा नहीं है इस वक्त दिल्ली के एलेंज एपी असफ़ताल के बाहर में मौझूद हो और यहां पर सुभा का वक्त है और एक पेशेंट को एंबुलेंस के अंदर ऑक्सीजन दी जा रही है क्योंकि जब परीजन यहां दिल्ली के राम मनोहर के जाए जब दिल्ली के एलेंज एपी असफ़ताल लेके आए तो यहां पर यकीन मानिये कि यहां पर अभी डॉक्टर ने देखा है ना ही अभी एड्मिशन का कुछ सिलसला जो है वो शुरू हो पाया है ना ही अभी एड्मिशन की कोई उमीद परीजनों को नजर आ रही है यहाल तो दिल्ली के एलेंज जेपी असपटाल का आपने देखा लेकिन दिल्ली एंसियार के ज्यादतर असपटाल में हालत ऐसे ही है दिल्ली के शांती मुकुंद असपटाल के सीईयो सुनिल सागर तो रो पड़े कह रहे हैं कि मरीजों को हम कैसे मरने दें नौइडा के कैलाश असपटाल प्रशासन का कहना है कि कुछी घंटों की ऑक्सीजन हमारे पास बची है बताईए हम ऐसे में मरीज की जान कैसे बचाए इसलिए मरीजों को अब भरती ही नहीं कर रहे हैं किस्टम करीब साड़े चार सो मरीज है जो एडमिट है हम अपने आपको स्ट्रेच किया बेट बढ़ाएं दवाईयां मंगाई अपने डॉक्टरों को हम डबल ड्यूटी करा रहे हैं पूरी रात से हम लगे हुए आज ऑक्सिजन के पीछे अब हमारे पास करीब साथ आठ घंटे की है तो सुबह छे बज़े से हम सब सारी मैनेजबेंट हमारी डिसेप्शन हमारे मेंटनेंस टीम फोन पे आए हमारे पूरे ग्रूप हॉस्पिटल में हमें ऑक्सिजन की जुर अब हम यही मिटिंग कर रहे थे कि हम करें के आगे क्या रहे हम कुछ भी देने को काकि मरीज बच जये इस टाइम हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है हमारे मरीज की जान भौपाल के निर्वाना अस्पताल भी यहां आ रहे मरीजों को दूसरी जगह बेज रहे हैं वजह वही ऑक्सिजन नहीं है पूरी वात्रा में नहीं पहुचेगी तो प्रॉब्लम तो होगा ना हम लोग साथ दिन से पूरा दौड रहे हैं हर चीज के लिए दवाई से लेके सिलेंडर तक हम लोग अरेंज कर रहे है हॉस्पिटल हेल्पलेस है I don't know government क्या कर रही है हमें कोई आइडिया नहीं अब देखिए ऑक्सिजन की कमी आकणों में किस कदर डरावनी है आक्सिजन को मेट्रिक टन में मापा जाता है कोरोना की इस लहर से पहले देश में हर रोज 850 मेट्रिक टन आक्सिजन की डिमांड थी और अब हर दिन 4300 मेट्रिक टन आक्सिजन की जरूरत पड़ रही है यानि डिमांड अब 5 गुना बढ़ गई है और इसलिए मरीज बेबस हैं, अस्पताल मजबूर दिख रहे हैं, नेता हडबड़ा रहे हैं हो जानी चाहिए, दिल्ली सरकार ने अपना एक एस्टिमेशन लगाया, जिसके हिसाब से दिल्ली को रोजाना 700 टन ऑक्सिजन की जरूरत है, केंदर सरकार ने हमारा कोटा कल तक 388 टन तै किया हुआ था, ये कोटा कल शाम को बढ़ा के 480 टन कर दिया है, केंदर सरकार ने हाला कि ऑक्सिजन की इस कमी से लड़ने के लिए मुधी सरकार ने बड़े फैसले लिये हैं जैसे दिल्ली समेथ कोरोना प्रभावित ज्यादतर राज्यों का उक्सीजन कोटा बढ़ा दिया गया है महाराश्ट्र के लिए तो स्ट्लील प्लांट से उक्सीजन की फ्रेन चलाई जा रही है जो विशाखा पत्टनम से चली और महाराश्ट्र पहुँच चुकी है साथी उद्योगों को दी जाने वाली ओक्सीजन का कोटा कम कर अस्पतालों को ट्रांसफर किया जाने लगा है जिनका असर जल्द दिखेगा लेकिन दब तक हालात ऐसे ही रहेंगे और दम घोड़ते सिस्टम पर सवाल उठते रहेंगे आज कौन बनेगा मुख्य मंत्री में फिलाल इतना ही कल शाम पाँच बजे प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी वर्च्वली संबोधित करेंगे अपनी चुनावी रैलियों को देखने वाली बात होगी कि आखिरकार वहां सोशल डिस्टेंसिंग का क्या होगा हाल आपको बताएंगे हर खबर सबसे आगे क्योंकि चुनावी मतलब एपी न्यूज आपको रखे आगे